Next question. Question says a boy standing on a long railroad, uh, car throws a ball straight upwards. The car is moving on the horizontal road with an acceleration of 1 meter per second square and the projection velocity in the vertical direction is 9.8 meter per second. अब सवाल ये, how far behind the boy will the ball fall on the car? Now बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्चुअल सवाल है। इसको ऐसे समझना कि मान लीजिए कोई एक पार्टिकल है, ज-, कोई एक बॉय है, उस बॉय ने ग्राउंड पे खड़े होके अगर गेंद को फेंका तो गेंद ऊपर जाएगी और वापस उसी के हाथ में आएगी। टाइम टेकन जो होएगा उसको हम लिखते हैं टू you बाई जी, ये होएगा और वापस गेंद अपने हाथ में आएगी। नाउ इमेजिन करो अगर सिनेरियो ये है कि, uh, this boy is standing on a platform और वो प्लेटफॉर्म आपका किसी एक ए एक्सेलेरेशन से आगे जा रहा है और उसके बाद बॉय ने इसके ऊपर गेंद को फेंका। नाउ जैसे ही गेंद को हमने फेंका है उसके बाद ग्रे-, गेंद जो है, बॉल जो है वो आपकी, अ, ग्राउंड फ्रेम में, अच्छा ये जो पा-, प-, मोशन है ये हम ऐसे देख रहे हैं, अ, ग्राउंड फ्रेम में, ठीक है। सो अगर आपने इस, अ, गेंद को ऐसे, अ, वो देखा है तो आपकी जो गेंद है वो गेंद ऐसे जाके ग्राउंड फ्रेम में, गेंद तो ऐसे जाके ऐसे वापस आएगी लेकिन बॉय आगे चला जाएगा। तो हम अगर पूछेंगे बॉय के रेस्पेक्ट में, अगर हमसे सवाल ये पूछा जा रहा है तो बॉय, आप, क्योंकि आपकी कार आगे मूव कर गई तो उस टाइम पे बॉय जो है वो यहाँ पे पहुँच जाएगा और बॉय को लगेगा गेंद आपकी इतनी दूरी पे पीछे गिरी है यहाँ पे, राइट। तो, अ, पर ग्राउंड के फ्रेम में देखेंगे तो गेंद यहीं से यहीं गई है, गेंद को, अ, ये जो एक्सेलेरेशन ए है ये एक्सेलेरेशन आपका गेंद को नहीं मिला है, बॉल, बॉल को आपने ये एक्सेलेरेशन प्रोवाइड नहीं किया, एक्सेलेरेशन जो है वो आपका, अ, रेल रोड को प्रोवाइड हुआ है। तो ग्राउंड फ्रेम में देखेंगे तो ये गेंद यहीं से यहीं गिरी है लेकिन इस बॉय के हिसाब से गेंद उतना पीछे गिरी है। तो सवाल बड़ा सिंपल है, ये इसका सिनेरियो है। तो सबसे पहले तुम्हें पता करने की ज़रूरत है कि, अ, गेंद को जब आपने फेंका है, अ, स्पीड कितनी दी है, 9.8। सो यू जो है दैट इज़ 9.8 मीटर पर सेकेंड। सो उसके हिसाब से टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा two U by G, so that will be equal to 2 multiplied by 9.8 divide by 9.8 यानी कि 2 सेकेंड। तो गेंद का टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट नीचे से ऊपर जाना और ऊपर से नीचे आना 2 सेकेंड का यहाँ पे अपने को टाइम लगेगा। नाउ अब बस ये देखने की ज़रूरत है कि 2 सेकंड में आपका प्लेटफॉर्म कितना आगे बढ़ जाएगा। तो उस केस में जो डिस्प्लेसमेंट है S, uh, that will be equal to, uh, U T plus half A T square, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। Uh, यहाँ पे हमें दिया नहीं हुआ है इसलिए हम अज्यूम कर लेंगे कि आपकी initial velocity of this platform 0 है। अगर वो भी दिया होता तो ऑफकोर्स उसको भी हम यहाँ ऐड कर लेते हैं, ठीक है। सो 0 प्लस हाफ एक्सेलेरेशन यहाँ पे 1 है मल्टीप्लाइड बाय 2 का स्क्वायर, सो आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया 2 मीटर। तो बॉय को ऐसा लगेगा वो पहले जब, अ, ट्रेन रुकी हुई थी या जो कार आपकी रुकी हुई थी तो गेंद से ऐसे खेल रहा था, पर अब कार क्योंकि आगे चली गई उसे लगेगा 2 मीटर पीछे जाके गेंद गिरी है, ठीक है। So 2 metre would be the right answer for this problem.